हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आपका Physics with Electronics PATHSHALA में। आज के इस लेक्चर में हम लोग Classical Mechanics के यूनिट थर्ड का, जिसका नाम है Hamiltonian Formalism का कुछ और इम्पॉर्टेंट MCQ डिस्कस करेंगे। ठीक, कुछ और क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि इससे पहले भी हम लोग Hamiltonian Formalism के ऊपर कुछ MCQ डिस्कस कर चुके हैं। ठीक, इससे पिछले वीडियो में हम लोग क्या किए थे, Hamiltonian Formalism के ऊपर कुछ MCQ डिस्कस किए थे और उसको मैं पार्ट फर्स्ट करके लिखा था। ओके, और आज फिर Hamiltonian Formalism के ऊपर कुछ MCQ डिस्कस करने जा रहे हैं, इस वजह से इसको पार्ट टू करके लिखे हुए हैं। ठीक, अभी एक पार्ट इसका और मैं दूंगा आने वाले दिनों में। ओके, इतना चीज़ क्लियर। अब देखिए क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, क्वेश्चन पहला कर रहा है कि the space containing both generalise coordinate and generalise momentum is. कह रहा है कि एक स्पेस है जो जनरलाइज कोऑर्डिनेट को और जनरलाइज मोमेंटम दोनों को कंटेन करता है, तो उसको क्या कहा जाएगा, कॉन्फ़िगरेशन स्पेस कहा जाएगा कि फेज स्पेस कहा जाएगा कि हैमिल्टन स्पेस कहा जाएगा कि कुछ नहीं कहा जाएगा, नन ऑफ this दिया ना कि कुछ नहीं कहा जाएगा। तो क्या कहा जाता है आपको पता है कि जो जनरलाइज कोऑर्डिनेट और जनरलाइज मोमेंटम को मिला के जो स्पेस तैयार होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, फेज स्पेस कहते हैं। ठीक, तो इसका मतलब जो पहला क्वेश्चन है उसका जो बी नंबर ऑप्शन है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। ठीक, देखिए student question number sorry question number two क्या कर रहा है कि the Lagrangian for a simple pendulum is given by L equal to half M L square theta dot square minus M G L one minus cos theta. तब कह रहा कि हैमिल्टोनियन इक्वेशन कैसे दिया जाएगा। अगर सिंपल पेंडुलम का लाग्रेंजियन ये है तो हैमिल्टोनियन इक्वेशन कैसे दिया जाएगा। ठीक, आप जाके देखिएगा, मैं इसको करवाया हूँ पूरा, हमको लगता है कि 20-25 मिनट का लेक्चर इस पर मैं बनाया था। ठीक, कि सिंपल पेंडुलम के लिए हैमिल्टोनियन के हेल्प से कैसे हम लोग इक्वेशन ऑफ मोशन वगैरह लिखते हैं। ठीक, तो आप जाके देखिएगा, तो वहाँ अगर वीडियो आपको देखे होंगे या कॉपी में नोट किए होंगे तो जो ए नंबर ऑप्शन है वो क्या होगा, करेक्ट होगा। वहाँ से आप इस चीज़ को देख रहे होंगे। ठीक, तो दोबारा मैं इसको बता नहीं रहा हूँ क्योंकि इसको ऑलरेडी कराया हूँ। ओके, ए नंबर ऑप्शन इसका क्या होगा, करेक्ट होगा। ठीक ना। थर्ड नंबर क्वेश्चन देखिए कर रहा है कि if the Lagrangian of dynamical system in two dimension is दिया गया है देन इट्स हैमिल्टोनियन इज, तब इसका हैमिल्टोनियन बताइए। ठीक, इस तरीके के क्वेश्चन मैं कल के वीडियो में सॉल्व कराया था, तो इसका हैमिल्टोनियन पूछा। अब देखिए जो एल है वो क्या है, यक्स डॉट और वाई डॉट, मतलब ऐसे कहिए इसमें जो क्यू आई होगा वो यक्स और वाई, उसका दो वैल्यू है। ठीक, तो हैमिल्टोनियन लिखा कैसे जाएगा, Hamiltonian P X x dot plus P Y Y dot minus L करके लिखा जाएगा। अब इस पी एक्स का पी वाई का वैल्यू क्या करिएगा, निकाल लीजिएगा। पी एक्स का वैल्यू कैसे निकालेंगे, curly L over curly x dot करके निकाल लीजिएगा। अब पी वाई का वैल्यू कैसे निकालेंगे, curly L over curly y dot करके निकाल लीजिएगा। ठीक, इसका वैल्यू निकाल के और इसमें ला के पुट करिएगा, तो जो आप पुट करेंगे तो जो आपका ऑप्शन नंबर ए होगा वो क्या आएगा, करेक्ट आएगा। ठीक, इस तरीके के क्वेश्चन को मैं कल भी बताया था, दो तीन क्वेश्चन इस तरीके का मैं कल बताया था। ठीक, तो उस तरीके से आप जब सॉल्व करेंगे तो इसका जो ए नंबर ऑप्शन है करेक्ट आएगा। ठीक, आप इन क्वेश्चन को सॉल्व करके जरूर देख लीजिएगा, ठीक ना। सॉल्व करके आप देख लेंगे तो इससे क्या होगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा ना। एग्जाम में अगर थोड़ा बहुत ये चेंज भी हो जाता है तो अगर आप सॉल्व करना सीखे रहेंगे तो क्या होगा, चेंज करने पे भी क्वेश्चन को थोड़ा बहुत आप सॉल्व कर ले जाएंगे। ठीक, अब देखिए फोर्थ नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि if a coordinate corresponding to rotation is cyclic, अगर एक कोऑर्डिनेट है जो क्या है साइक्लिक है, ठीक, कह रहा है कि rotation of the system about given axis is invariant, और जो रोटेशन है वो एक्सिस जो एक्सिस दिया गया उसके अबाउट क्या है इनवेरिएंट है, then the following quantity is conserve. तो कह रहा है कौन सा क्वांटिटी क्या होगा, कंजर्व रहेगा। ठीक, तो आपको पता है साइक्लिक कोऑर्डिनेट केस में क्या होता है, एंगुलर मोमेंटम क्या होता है, कंजर्व रहता है। ठीक, यही क्वेश्चन देखिए इसी से मिलता जुलता क्वेश्चन कुछ पांचवा भी है। पांचवा क्वेश्चन देखिए क्या है, ये क्वेश्चन दो तरीके से पूछा सकता है, इस वजह से मैं पांचवा क्वेश्चन भी लिखा हूँ, ठीक, ताकि अगर फॉर्मेट बदले तो आपको दिक्कत ना हो। देखिए पांचवा नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि a physical system is invariant under rotation of a coordinate about a fixed axis, then following quantity is conserve. ठीक, सेम देखिए उसी से मिलता जुलता क्वेश्चन है, उसमें साइक्लिक कोऑर्डिनेट का जिक्र कर दिया, इसमें साइक्लिक कोऑर्डिनेट का जिक्र नहीं किया। ठीक, कोई फिजिकल सिस्टम है जिसको रोटेशन कर रहे हैं वो क्या है, इनवेरिएंट है। ठीक, एक फिक्स एक्सिस पर रोटेट किया जा रहा है वो क्या इनवेरिएंट है, तो कौन सा क्वांटिटी कंजर्व रहेगा, तो जो टोटल एंगुलर मोमेंटम होगा along the axis of rotation, axis of rotation के अलांग वो क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। ओके, तो पांचवा का डी नंबर ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। ठीक, अब सिक्स नंबर क्वेश्चन देखिए, ये एंगुलर मोमेंटम कंजर्व होता है साइक्लिक कोऑर्डिनेट वगैरह केस में, इसको मैं पूरा प्रूफ करवाया हूँ, आप वीडियो देखे होंगे तो ये चीज़ आपको मिला होगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन करा कि the Lagrangian of a free particle in spherical polar coordinate is given by. ठीक, एक फ्री पार्टिकल के, के लिए जो लाग्रेंजियन है स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट में वो कुछ ऐसे दिया गया है। ठीक, आपको इक्वेशन दिखाई दे रहा होगा, एल इक्वल टू लिखा गया है राइट हैंड साइड में हाफ एम, और ब्रैकेट में क्या है R dot square plus R square theta dot square plus R square phi dot square, और फिर क्या है साइन स्क्वायर थीटा, और फिर ब्रैकेट बंद है। तो कह रहा है कि इसमें से कौन सा क्वांटिटी क्या होगा, कंजर्व रहेगा, कौन सा क्वांटिटी क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। ठीक, तो सबसे पहले हम लोग का जो काम है इसमें वो साइक्लिक कोऑर्डिनेट खोजना काम है, तभी हम लोग पता लगा पाएंगे कि कौन सा इसमें से क्वांटिटी कंजर्व रहेगा। ठीक, तो अगर आप इसको देख रहे होंगे यल का जो इक्वेशन लिखा गया है, तो जो यल है वो आर पे भी डिपेंड करा क्योंकि आर भी आया है, आर डॉट पे भी डिपेंड करा क्योंकि आर डॉट भी आया है, थीटा पे भी डिपेंड करा क्योंकि थीटा डॉट भी आया है, और थीटा डॉट पे भी डिपेंड कर रहा है क्योंकि थीटा डॉट भी आया है, लेकिन फाई इसमें मिसिंग है, फाई इसमें नहीं कहीं दिख रहा है, बल्कि फाई डॉट दिख रहा है। जिसका मतलब ये जो फाई होगा ये क्या होगा, ये जो आपका फाई है ये क्या है, साइक्लिक कोऑर्डिनेट है, तब इसके करस्पॉन्डिंग जो मोमेंटम होगा वो कंजर्व रहना चाहिए। इसका मतलब पी फाई क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। और इस पी फाई को लिखा कैसे जाएगा, तो इसका डेफिनेशन आपको पता ही है। ये जो पी फाई होगा ये क्या होगा, curly L over curly phi dot के बराबर होता है। ठीक, ये पीछे हम लोग हैमिल्टन में भी इसको देखे थे, तो curly L over curly phi dot के बराबर होगा। ठीक, तो ये क्वांटिटी क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। तो इसका मतलब सी नंबर ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। Curly L over curly phi dot क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। ठीक, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ठीक, curly L over curly phi dot क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। ठीक, क्योंकि अगर फाई क्या है, साइक्लिक कोऑर्डिनेट है, तो इसके करस्पॉन्डिंग जो मोमेंटम होगा पी फाई वो क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। और पी फाई कंजर्व है तो पी फाई का जो वैल्यू है curly L over curly phi dot वो ऑलरेडी क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। तो इसका मतलब सी नंबर ऑप्शन हम लोग का क्या होगा, राइट होगा। ओके, अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कर रहा है कि the Lagrangian of a system with one degree of freedom Q is given by. कोई सिस्टम है जो एक डिग्री ऑफ फ्रीडम रखता है, उसका जो लाग्रंजियन है उसको दिया गया, कैसे दिया गया है, L equal to alpha Q dot square plus beta Q square, where alpha and beta are non zero constant, जहाँ पे अल्फा और बीटा ऐसे कांस्टेंट हैं इनका वैल्यू क्या है, जीरो नहीं है। फिर कह रहा है कि if P Q denotes the canonical momentum conjugate to Q, then which one of the following statement is correct. ठीक, अब पी क्यू का वैल्यू दिया गया सब में और उसके आगे लिखा गया कि ये कंजर्व रहेगा, ये कंजर्व नहीं रहेगा। ठीक, तो सबसे पहले हम लोग पी क्यू का वैल्यू निकालते हैं। पी क्यू का वैल्यू जब निकाला जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, curly L over curly Q dot के बराबर आएगा, और curly L over curly Q dot solve करने पे यहाँ से आएगा क्या, टू अल्फा क्यू डॉट के बराबर आएगा। ठीक, अब देखिए जो ये पी क्यू है ये क्यू के करस्पॉन्डिंग क्या है, कैनोनिकल मोमेंटम है या कंजुगेट मोमेंटम है। तो क्यू जो है वो यहाँ पे साइक्लिक कोऑर्डिनेट नहीं है, क्यू यहाँ पे साइक्लिक कोऑर्डिनेट नहीं है। क्यों क्यू साइक्लिक कोऑर्डिनेट नहीं है, क्योंकि एल क्या कर रहा है, क्यू पे भी डिपेंड कर रहा है। देखिए यहाँ पे क्यू भी आया हुआ है। ठीक, तो इस केस में जो पी क्यू होगा वो कंजर्व नहीं रहेगा। बात समझ में आया, इस केस में पी क्यू जो रहेगा कंजर्व नहीं रहेगा। अभी पीछे हम लोग देखे थे फाई क्या था, साइक्लिक कोऑर्डिनेट था, इस वजह से पी फाई कंजर्व था, लेकिन यहाँ पे क्यू साइक्लिक कोऑर्डिनेट नहीं है क्योंकि एल के इक्वेशन में क्यू आया हुआ है, इस वजह से जो क्यू के करस्पॉन्डिंग कैनोनिकल मोमेंटम है पी क्यू वो कंजर्व नहीं रहेगा। ठीक, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा इसमें से, तो देखिए लिखा हुआ है ये डी, डी नंबर ऑप्शन देखिए लिखा हुआ P Q equal to two alpha Q dot, ठीक। तो P Q equal to two alpha Q dot निकालें हम लोग, सही है इसका मतलब। And it is not a conserve quantity, और ये कंजर्व क्वांटिटी नहीं होगा। क्यों? क्योंकि एल क्यू पे डिपेंड कर रहा है, वो साइक्लिक क्वांटिटी नहीं है, ठीक। इससे पहले जो हम लोग curly L over curly phi dot conserve लिखे थे, वो जो एल था वो फाई पे डिपेंड नहीं कर रहा था, मतलब वहाँ फाई मिसिंग था, फाई कैनोनिकल फाई वहाँ पे क्या था, साइक्लिक था, साइक्लिक कोऑर्डिनेट था, लेकिन यहाँ पे क्यू साइक्लिक कोऑर्डिनेट नहीं है, इस वजह से उसके करस्पॉन्डिंग जो मोमेंटम होगा वो कंजर्व नहीं रहेगा, ठीक। का, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, अगर आप ध्यान नहीं देंगे तो सी नंबर ऑप्शन करेक्ट मार के आ सकते हैं एग्जाम में। जो फाई वाला बताया था कल और वो कल फाई डॉट कंजर्व रहेगा, उसके बिहाफ पे सी नंबर वाला ऑप्शन आप करेक्ट मार के आ जाएंगे एग्जाम में अगर ध्यान नहीं देंगे, ठीक। ये सब कंपटीशन एग्जाम के क्वेश्चन हैं, तो डी नंबर ऑप्शन जो होगा इसका क्या होगा, करेक्ट होगा। ओके, जो मैं वीडियो ये बना रहा हूँ MCQ का, आप किसी यूनिवर्सिटी का जैसे सीयूटी वगैरह का एग्जाम देंगे तो उसमें भी आपको MCQ यहाँ से मिलेंगे, देखिएगा। एट्थ नंबर क्वेश्चन कर रहा है, एट्थ नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि the Lagrangian of a particle moving in a plane is given in Cartesian coordinate H, ठीक। कोई पार्टिकल है जिसका लाग्रेंजियन वो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में क्या है, मूव कर रहा है, तो दिया गया है L equal to x dot y dot minus x square minus y square. कह रहा कि in polar coordinate the expression for canonical momentum P R, ठीक, जो क्या है कंजुगेट है, किसके कंजुगेट मोमेंटम है, आर का क्या है कंजुगेट मोमेंटम है, ठीक, मतलब रेडियल कोऑर्डिनेट का, तो उसका वैल्यू क्या होगा। तो सबसे पहले आपका काम यहाँ पे क्या है, जो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट है उसको क्या करना है, पोलर कोऑर्डिनेट में कन्वर्ट करना है, ठीक। ध्यान दीजिएगा किस में कन्वर्ट करना है, पोलर कोऑर्डिनेट में, स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट नहीं, पोलर कोऑर्डिनेट में, क्योंकि एक्स वाई प्लेन में पार्टिकल का मोशन है तो वहाँ पे पोलर कोऑर्डिनेट आएगा, जो क्या होगा टू डी में होगा। स्फेरिकल पोलर कर देंगे तो थ्री डी में चल जाएगा, ठीक। तो x equal to r cos theta, y equal to r sine theta करके पुट करके इस एल को क्या करिए, पहले आर थीटा के टर्म में कन्वर्ट करिए। अब कन्वर्ट करके जो इक्वेशन आएगा उसको curly L over curly r dot के रिस्पेक्ट में क्या करिएगा, डिफ्रेंशिएट कर दिए, मतलब उसको आर डॉट के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दीजिएगा, जो एल का इक्वेशन आएगा तो वहाँ से आपको पी आर मिल जाएगा, ठीक। और जब आप इसको आप डिफ्रेंशिएट करेंगे तो जो डी नंबर ऑप्शन है वो क्या होगा, करेक्ट आएगा, ठीक। इसको डिफ्रेंशिएट करने पे डी नंबर ऑप्शन करेक्ट आएगा, ठीक। इसको मैं सॉल्व किया हूँ, डी वाला करेक्ट आएगा। ओके, क्लियर ना, आसान है ना। अब देखिए नाइन्थ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि a system is governed by the Hamiltonian, Hamiltonian equation लिखा हुआ है और कह रहा है कि ए और बी क्या है, कांस्टेंट है, P X and P Y momentum हैं conjugate to X Y respectively, for what values of A and B will be the quantity, ये क्वांटिटी क्या किस ए और बी के किस वैल्यू के लिए ये जो क्वांटिटी होगा वो क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। ठीक, पूछ रहा है कि ए और बी के किस वैल्यू के लिए क्वांटिटी क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। ठीक, तो इसको देखिए कैसे आपको सॉल्व करना है, मैं तरीका बता रहा हूँ, इसको आप सॉल्व करिएगा, सॉल्व कर ले जाएंगे। सबसे पहले क्या करिएगा, आप यहाँ से एच का वैल्यू दिया तो एल का वैल्यू निकालने की कोशिश करिएगा। ठीक, एल का वैल्यू निकाल लेंगे, जब लाग्रेंजियन का वैल्यू आप निकाल लेंगे यहाँ से, ठीक, तो दो इक्वेशन मिलेगा लाग्रेंजियन का ना, क्योंकि यहाँ एक्स वाई दो कोऑर्डिनेट है, तो लाग्रेंजियन का इक्वेशन एक एक्स के टर्म मिलेगा एक वाई के टर्म में। तो वहाँ से देखिएगा जब उसको जीरो के बराबर करेंगे ना तो क्या होगा, कुछ वैल्यू इधर लिख के जीरो के बराबर आएगा, फिर कुछ वैल्यू लिख के जीरो के बराबर आएगा, वहाँ से जब सॉल्व करेंगे तो ए और बी का वैल्यू मिल जाएगा। क्या तरीका होता है, इस हैमिल्टोनियन को पहले लाग्रेंजियन में कन्वर्ट कर लीजिएगा। ठीक, लाग्रेंजियन में कन्वर्ट करके और क्या करिए, उस दोनों के लिए एक्स और वाई दोनों के लिए लाग्रेंजियन इक्वेशन लिखिए। ठीक, एक्स और वाई दो यहाँ कोऑर्डिनेट हैं तो दोनों के लाग्रेंजियन इक्वेशन लिख के उसको सॉल्व करिए, देखिए ए और बी का वैल्यू मिल जाएगा। ठीक, और उसको जब आप सॉल्व करेंगे तो ए नंबर ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट आएगा। ठीक ना, ए नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट आएगा। अगर नहीं सॉल्व होगा तो बताइएगा, तो सोल्यूशन प्रोवाइड करूँगा। टेन नंबर क्वेश्चन देखिए करा कि a particle in two dimension in sorry in two dimension is in a potential जिसका वैल्यू क्या है x plus two y, which of the following bracket में फिर लिखा है apart from the total energy of the particle is also constant of motion. ठीक, कह रहा है एक पार्टिकल है जो टू डायमेंशन में है और जिसका जो पोटेंशियल है वो कुछ ऐसे दिया जाता है जो एक्स वाई का फंक्शन है और उसका जो वैल्यू है भी का एक्स प्लस टू वाई के बराबर है। कह रहा है कि इसमें से कौन सा जो ऑप्शन दिया गया है इसमें से कौन सा वैल्यू कांस्टेंट रहेगा मोशन के दौरान। ठीक, apart from the total energy of particle, जो टोटल एनर्जी पार्टिकल का है उसके अलावा जो चारों ऑप्शन दिया गया है इसमें से कौन सा ऑप्शन क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा मोशन के दौरान। ठीक, तो इसको क्या करना है, देखिए सबसे पहले क्या करिएगा आप लाग्रेंजियन लिखिएगा। ठीक, टू डी में पार्टिकल क्या कर रहा है, मोशन कर रहा है, तो इसका लाग्रेंजियन लिखिएगा तो क्या हो जाएगा हाफ एम, इसी से मिलता जुलता नौवां क्वेश्चन है, ठीक ना, half m x dot square plus half m y dot square और माइनस भी होता है, ये क्या हो गया, काइनेटिक एनर्जी हो गया, पार्टिकल जो टू डी मोशन कर रहा है। ठीक, और फिर पोटेंशियल जी को माइनस कर देंगे, minus x minus two y, ऐसे हो गया। अब एक बार एक्स के लिए क्वेश्चन लिखिएगा, ठीक, d by d t bracket में curly L over curly x dot minus curly L over curly x equal to zero उसके लिए, और फिर एक बार डी बाई डी टी आप curly L over curly y dot minus curly L over curly y equal to zero, दोनों को आप लिखिएगा। ठीक, दोनों को जो आप लिखेंगे फाइनल सोल्यूशन जो आएगा वो मैं बता रहा हूँ, ठीक। जो फाइनल सोल्यूशन आएगा देखिए ऐसे आएगा, D P X by D T plus one equal to क्या आएगा, plus one equal to zero आएगा। और दूसरा क्या आएगा, D P X by D T, D P Y by D T, और यहाँ क्या रहेगा, प्लस टू इक्वल टू क्या होगा, जीरो आएगा। ऐसे करके आपको देखिएगा इक्वेशन मिलेगा। क्लियर है चीज़, कुछ ऐसे करके क्या होंगे आपको इक्वेशन मिलने वाले हैं, ठीक। अब इन इक्वेशन को जो आगे आप सिंप्लीफाई करेंगे तो सिंप्लीफाई करने पे आपको कुछ ऐसे इक्वेशन मिलेगा, D P Y by D T minus two times D P X by D T equal to zero. तो यहाँ से सॉल्व करने पे P Y minus two P X जो होगा वो क्या होगा, कांस्टेंट के बराबर आएगा, ठीक। आप सॉल्व कर ले जाएंगे इसको, अगर नहीं सॉल्व होगा तो बताइएगा, इसका भी सोल्यूशन आपको दिया जाएगा, ठीक। इसका जो ए नंबर ऑप्शन है वो क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक। ये जो इक्वेशन यहाँ पे और यहाँ पे जो इक्वेशन आया है इन दोनों को आपस में क्या करना है, कंपेयर वगैरह करके सॉल्व करना है, ठीक। जब आप सॉल्व करेंगे तो आसानी से उसको सॉल्व कर ले जाएंगे। बात समझ में आ रहा है, आगे बढ़ें। इस तरीके से टेन नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक ना। अब देखिए eleventh number question, eleventh number question करा कि the Hamiltonian for a system described by the generalise coordinate x and generalise momentum p is. ये आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, हैमिल्टोनियन लिखा है और बता दिया कि alpha beta and W are constant. फिर कह रहा कि the corresponding Lagrangian is, तो करस्पॉन्डिंग लाग्रांजियन पूछ रहा है, ठीक। इसको भी आपको सॉल्व करना पड़ेगा, पाँच छः लाइन का इसका सोल्यूशन है, ठीक। इसको जब आप सॉल्व करेंगे, ठीक, तो देखिए ये जो यहाँ पे देख रहे हैं आप हैमिल्टोनियन, ये बस यक्स पे डिपेंड कर रहा है, ठीक। तो इसको ऐसे लिखा जा सकता है, x H equal to P x x dot लिखिए, चाहे P x x dot minus L लिखिए। अब यहाँ से एल इक्वल टू क्या हो जाएगा, H minus P x x dot, ठीक। अब इसका वैल्यू ला के क्या करिएगा, पुट करिएगा। जब आप पुट करेंगे तो यहाँ से क्या हो जाएगा, देखिए उल्टा मैं लिख दिया ना, एल इक्वल टू क्या होगा, यहाँ से एल इक्वल टू जो होगा आपका P x x dot minus H के बराबर होगा, ठीक। इसमें क्या करेगा, वैल्यू पुट करके इसको सॉल्व करेगा तो एल का वैल्यू क्या होगा, यहाँ से निकल जाएगा। मैथ के स्टूडेंट हैं, इतना तो आप कैलकुलेशन कर सकते हैं, ओके। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका ऑप्शन नंबर इसमें से कौन सा आएगा, मैं सॉल्व किया बताता हूँ एक मिनट। जो इसका इलेवन नंबर क्वेश्चन है, इसका जो ऑप्शन नंबर ए होगा वो क्या आएगा, करेक्ट आएगा, ठीक। ऑप्शन नंबर ए जो होगा इसका करेक्ट होगा, ओके।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कर रहा है, ट्वेल्व कह रहा है कि if any coordinate Q K is cyclic that is not contained in H then, अगर एच में क्या है, एच के लिए मान लीजिए क्वेश्चन लिख रहे हैं जिसमें क्यू के क्या है, नहीं है, मतलब क्यू के मिसिंग है, तो कौन कौन सा कंडीशन होगा। तो पहले देखिए क्यू के जब मिसिंग रहेगा तो क्या होगा, पी के डॉट जो होगा ये क्या होना चाहिए, जीरो के बराबर होना चाहिए, क्योंकि पी के कंजर्व रहता है। पी के का कंजर्व होने मतलब D P K by D T क्या होगा, जीरो के बराबर होगा, ठीक। जब क्यू के क्या आपका साइक्लिक है तो उसके करस्पॉन्डिंग जो मोमेंटम होगा पी के वो क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। अब पी के के कंजर्व होने का मतलब क्या है, जो पी के डॉट होगा मतलब टाइम के साथ पी के में चेंज होगा जीरो के बराबर होगा, तो ये ऑप्शन भी सही होगा, ठीक। और दूसरा इस पी के डॉट का जो वैल्यू होता है ये क्या होता है, curly H over curly Q K होता है, ठीक। तो ये भी क्या होगा, जीरो के बराबर होगा, ठीक। तो इसका मतलब ए और बी दोनों ऑप्शन क्या होंगे, करेक्ट होंगे, तो सी वाला हम लोग क्या करेंगे, सही लगा देंगे, ओके। तो इस तरीके से आज के इस वीडियो हम लोग बारह क्वेश्चन डिस्कस किए, ठीक। काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, कुछ क्वेश्चन में कैलकुलेशन भी करना पड़ेगा, पड़ेगा आपको, तो उसको आप कैलकुलेट करके जरूर देख लीजिएगा, ठीक। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो जरूर लाइक करिए। आगे अभी कुछ क्वेश्चन मैं इस चैप्टर का और कराऊंगा, ठीक, जल्द से जल्द, ओके। वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you for watching.